नमस्कार मैं श्वीत और आप देख रहे हैं न्यूस फॉनिशन एक और जहां लगातार कॉंग्रेस की तरफ से ये मांग की जा रही है कि बिहार सरकार के मंत्री मंदल में उनके दो मंत्री और बनाये जाए कि बिपक्षी दल की बैठक 23 जून को बिहार में हुई थी इस बैठक में कॉंग्रेस नेता राहूल गांधी भी आए थे राहूल गांधी जब आए थे तो नितीश कुमार ने सबके सामने ये बात कही थी कि चलिए बताईए आप मंत्री मंदल विस्तार पर क्या कुछ कहना च वहीं कॉंग्रेस के प्रदेश अध्यक्षक हिलेश प्रसाद ने कहा था कि इस मंत्री मंदल विस्तार में उनकी जो कॉंग्रेस की जो मांग है ये मांग है कि उसमें दो मंत्री कॉंग्रेस के शामिल हो जिसको लेकर आज बिहार सरकार बात कर सकती है बिहार सरकार में मंत्री मंदल विस्तार के आसार बन रहे हैं माना जा रहा है कि 24 जुलाई को नितीश कुमार की कैबिनेट का विस्तार हो सकता है दावा है कि रास्ट्रे जुनता दल से दो और कॉंग्रेस से दो नेता मंत्री पत की शपत ले सकते हैं इस विश्ज कॉंग्रस के बिहार ईकाई के प्रबारी भग्चरंदास स्यम नितीश कुमार से मुलाकात करेंगे. दीगर है कि बिहार में बीदे कुछ दिने से मंत्री मंदल विस्तार की बाते कही जा रही है, माना जा रहा है कि नितीज सरकार में आगामी लोगसवाचुनाव को ध्यान में रखते हुए कुछ नए लोगों को काबिन में एंट्री मिल सकती है दूसरी ओर कॉंग्रेस भी लंबे समय से अपने नेताओं को कैबिनेट में शामिल करने की मांग करती रही है नितीज सरकाबिना में कॉंग्रेस की ओर से फिलहाल अफाक एहमद और मुरारी गौतम मंतरी है माना जा रहा है कि सीम से मुलाकात से पहले कॉंग्रेस अपने दो ने चेहरे को लेकर फैसले कर चुकी है सीम से भक्चरंदास की मुलाकात के दौरान पार्टी के प्रदेश सध्यक शकलेस प्रसास सिंग भी मौजूद रहेंगे राज़त की बात करें तो यहां भी दो ने चेहरों को एहम बताया चारा है इससे पहले राज़त कोटे से मंत्री कार्थिक कुमार और सुधाकर सिंग स्थिपा दे चुके हैं ऐसे में उनकी जगा भी नए मंत्री आने की चर्चा जोर पर है बीते महीन जीतन रा मांची की अगुवाई वाली पार्टी में हमके नेता संतोस कुमार सुमन ने बेस्थिपा दे दिया था मांची के अगुवाई वाली पार्टी भारती जंता पार्टी की नीती रास्ट्री जंतांत्री गटवंदन में शामिल हो गई है संतोस सुमा ने बिहार सरकार पर कई आरोप लगाते हुए एक काविना में इस्तिफा दे दिया था इसके बाद से ही नतीश सरकार मंत्री मंडल विस्तार के आसार जताय जा रहे है संतोस और उनकी पार्टी कारोप था कि नतीश कुमार के नेतृत वारी जनता दली उनाटिन हमका विलेच आती है जिस वज़ेस से उन्होंने गठवंदन से किनारा कर लिया जहां एक तरफ विहार सरकार के मंत्री मंडल विस्तार को लेकर ये ख़बर सामने आ रही है कि 24 जुलाई को ये मंत्री मंडल विस्तार किया जाएगा और इसमें एहम फैसले लिये जाएगे एहम फैसले कुछ इस तरीके से होंगे कि दो राज़त के मंत्री और दो कॉंग्रिस के मंत्री उस दिन शपत ले सकते हैं इस बात को लेकर आज चर्चा होने जारी है वहीं आपको बताते चलें कि लगतार कॉंग्रिस की तरफ से ये मंग थी कि उनके मंत्री मंडल विस्तार में दो मंत्री कॉंग्रिस के और शामिल हो पहले से दो मंत्री शामिल लेकिन कॉंग्रिस ये मंग शुरू से ही करते आ र होंगे और वो दो मंत्री राजवत के कौन होंगे जो जिन शपत लेंगे फिलाक ले इस खबर में इतना ही अनिक अप्डेट्स के लिए देखते रहे है न्यूस फोनेशन